हाय बच्चों, I hope you all are good and staying safe. पिछले क्लास में हम लोगों ने chapter 5 का पेज नंबर 23 देखा था, जिसमें हम लोगों ने देखा था animals eat different type of food. जानवर किस किस तरह का खाना खाते हैं उसके बारे में हम लोग देखे थे। जो एनिमल प्लांट या प्लांट के प्रोडक्ट्स को खाते हैं उसको हम लोग हर्बीवोरस कहते हैं, और जो एनिमल दूसरे एनिमल्स को या उसके मांस को खाते हैं उसके उसे हम लोग कार्निवोरस एनिमल कहते हैं। जैसे कि लायन, ईगल, कैट, ये दूसरे जानवरों का मांस खाते हैं। अब आप लोग पेज नंबर 24 में आइए। सम एनिमल्स ईट इंसेक्ट्स, कुछ जानवर इंसेक्ट्स को खाते हैं। Spider make a web and catch the insects. Spider जाल बनाता है कीड़ों को पकड़ने के लिए। Bird, lizard, frog etcetera eat insects. पक्षी, छिपकली और मेंढक इंसेक्ट्स को खाते हैं। Some insects eat paper, wood and other things. कुछ कीड़े, कुछ इंसेक्ट्स पेपर, लकड़ी और अदर थिंग्स, कुछ और चीजों को खाते हैं। Cricket eats clothes and termite eats wood, paper etcetera. Weevil eats cereals. Cricket झिंगुर है वो कपड़ों को खाता है, दीमक लकड़ी या पेपर को खाता है, और वीविल मीन्स घुन, वो अनाज को खाता है, जिसको आप लोग सुंडा बोलते हैं, वो अनाज में लगता है, अनाज को खाता है। Some insects like honey bee, butterfly etcetera sucks nectar from flowers. कुछ इंसेक्ट्स जैसे कि हनी बी, मधुमक्खी और बटरफ्लाई, तितलियां, ये सब जो फूलों का नेक्टर होता है उसको चूसते हैं। नेक्टर मीन्स फूल का मधु या फूल का सार या फूल का रस को वो चूसते हैं। No more. Butterfly is a herbivorous animal. Butterfly एक शाकाहारी जानवर है। Small children of animals get food from their parents. Animal के जो छोटे बच्चे होते हैं वो पेरेंट्स अपने पेरेंट्स से खाना उनको मिलता है। Some animals such as goat, cow, bat, whale etcetera feed milk to their children. कुछ एनिमल्स जैसे कि गोट, काउ, बैट, वेल, ये सब अपने बच्चे को दूध पिलाते हैं। आज के लिए इतना ही। अगले क्लास में हम लोग आगे देखेंगे। आप लोग chapter 5 रीड करके आइएगा। Bye bye, have a wonderful day ahead. Thank you so much.